तो आप जैसे इसको फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे ना इस एप्लीकेशन को, तो आपका कुछ इस तरह से स्क्रीन आएगा। तो देखो इस तरह से स्क्रीन आएगा। तो मोस्ट ऑफ the cases में आप चाहे तो यहाँ पे अकाउंट बना सकते हो। अकाउंट बनाने के लिए कुछ नहीं, आपको सिर्फ एक एग्जाम देना होगा या तो फिर फ्री में ओपन होता होगा। तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के अपनी अच्छी वाली कम्युनिटी को बता दे कि यहाँ पे अकाउंट कैसे होता है। मैंने जब create किया था तब मुझे एग्ज़ाम देना पड़ा था, तब जाके मेरा वेरीफाई हुआ था। तो अभी आपको इतना सब एग्जाम देने की कुछ ज़रूरत नहीं। आप यहाँ पे गेस्ट लॉगिन पे क्लिक करो और आपका एक ना एक विंडो ओपन होगा डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र में जो भी आपका होगा। तो इसको क्लोज़ कर दो और यहाँ पे आपको जितना यहाँ पे टाइम दिखा रहा है, देखो यहाँ पे काउंटडाउन हो रहा है 7 6 5, तो उतने टाइम के लिए हमको रुकना पड़ेगा। जैसे ये काउंटडाउन ख़त्म हो जाएगा तो कंफर्म गेस्ट लॉगिन पे क्लिक करके आपको एक विंडो आ जाएगा। <clears throat> तो सबसे पहले हम अभी हम नेटवर्किंग का सबसे बेसिक से स्टार्ट करते हैं। जैसे Router हो गया, आपको जैसे नंबर्स देने पड़ते हैं, IP addresses, वो देख लेते हैं सबसे पहले हम। तो सबसे पहले हम एक डिफ़ॉल्ट सा, मतलब एक सिंपल सा नेटवर्क बनाते हैं। उसके लिए हम एक पीसी लेंगे, एक स्विच लेंगे। देखो यहाँ पे इतने सारे स्विचेस हैं, लेकिन अभी के लिए सबसे बेसिक हमें पीटी स्विच यूज़ करना होगा। अगर आपको कोई कॉलेज के स्टूडेंट देख रहे हो थर्ड सेम के, तो आपको कुछ नहीं, बस आपको इतना स्विच लेना पड़ता है। जो मैं ले रहा हूँ वो मेन फोकस जो है थर्ड सेम के बच्चों के लिए ही है। और हम इसको एक पीटी Router से कनेक्ट कर देंगे यहाँ पे ऊपर। तो यहाँ पर ये तीनों लाइन में आ गए। अब इसको कनेक्ट करने का देखो, अगर आप सबको इसको कनेक्ट करना है ना, तो इसके बहुत सारे तरीके हैं। आप चाहो तो आप इसको डिटेल में स्टडी करके इस सॉफ्टवेयर को आप वायर भी मैन्युअली कर सकते हो। जैसे कॉपर का स्ट्रेट थ्रू केबल हो गया, कॉपर का क्रॉस फेडेड, या फिर कॉपर का ये क्रॉस ओवर केबल कब काम आता है, तो वो सब आप देख सकते हो। या तो फिर एक से सिंपल जाने के लिए आपका कल Practical है उस हिसाब से तो ऑटोमेटिक केबल पे क्लिक होगा। ये देखो ये केबल है और कनेक्शन इसमें जाना है। और सबसे पहले ऑटोमेटिक केबल, ये ऑटोमेटिक केबल अपने आप जिस पे आप क्लिक कर जाओगे उस हिसाब से ये केबल अपने आप को स्विच करती होगी। मतलब आपको इतना सब स्टडी करने की ज़रूरत नहीं। आप ऑटोमेटिक केबल पे क्लिक करो और Router और स्विच को कनेक्ट कर दो। आप स्विच और Router को करो या फिर Router और स्विच को करो, वो सेम होगा, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। पीसी टू स्विच करो या फिर स्विच पे पहले क्लिक करके बाद में पीसी पे क्लिक करो। तो सबसे पहले हम समझते हैं पीसी के लिए। देखो ये पीसी 0 है, हम इसको हटा के पीसी 1 कर देते हैं, क्योंकि हमें बचपन से आदत है कि हम 0 से नंबर नहीं, हम 1 से स्टार्ट करते हैं। तो कभी कभी ये कंफ्यूजिंग हो सकता है, तो इसलिए आगे जितने भी लेक्चर्स आएंगे उसमें हम इसको एडिट करेंगे। अगर ये Router 0, देखो यहाँ पे भी Router 0 है, तो हम इसको 1 से लेकर स्टार्ट करेंगे। ओके, तो ये अभी हम पीसी के बारे में बात करेंगे। पीसी एक नॉर्मल सा पीसी होता है जिसको ज़्यादा कुछ कॉन्फ़िगर नहीं करना होता, सिर्फ वो देना होता है। और ये स्विच जो है वो स्विच ऑटो कॉन्फ़िगर होता है, और ये स्विच को कॉन्फ़िगर होने को 15 सेकंड्स लगता है, तो आपको 15 सेकंड्स तक वेट करना होगा कि स्विच ऑटो कॉन्फ़िगर हुआ। जैसे कि आपने देखा भी थोड़ी देर पहले कि ये ऑरेंज था तो ये ग्रीन अपने आप हुआ, मैंने कुछ नहीं किया। तो सबसे पहले हम नेटवर्क डिसाइड कर लेते हैं। आप देखो, आप कौन सा भी नेटवर्क यूज़ कर सकते हो, 10.0.0.0 ये एक नेटवर्क हो गया, या फिर नेटवर्क का क्लास है वो क्लास ए था, आप या फिर ये नेटवर्क यूज़ कर सकते हो .1.0। अब यहाँ पे आप नंबर कितने भी चेंज कर सकते हो, मतलब अभी आप बोलो तो यहाँ पे 10 का 10.1.1.1, 11.1.1.1, आप जो चाहिए वो नंबर जिसे चाहे जिसे यूज़ कर सकते हो। बस आपको एक नंबर अगर आपने उठाया तो उसको पूरे Practical के टाइम कांस्टेंट रखेंगे। हम इस Practical में क्या करेंगे, ये जो नंबरिंग सिस्टम है इसका ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करेंगे हम पीसीज में 192.168.1.1। और ये जो नंबर्स है इसको हम अगले वाले क्लास लेक्चर्स में देखेंगे कि उसको हम कहाँ पे यूज़ करेंगे। ईजी रखने के लिए हम इसको Router टू Router के बीच में करेंगे। अगर आप चाहो तो आप ये भी पीसी के इसमें रख सकते हो, पर अभी के लिए हम इसे कहीं पे भी नहीं रखेंगे, हम यहाँ पे सिर्फ Router टू Router के लिए रखेंगे। तो मैं इसे डिलीट कर देता हूँ, येस। और फिर जैसे कि अभी आपने देखा, अगर हमने ये जो नंबर दिया वो पीसी के, ये पीसी के लिए नहीं है, ये नेटवर्क का नंबर है। देखो जैसे अभी आपने इस नेटवर्क को स्टार्ट किया, ठीक है, 192.168.1.0। तो अभी आप समझो कि 1.0 है, तो 1.0 जो नेटवर्क है तो उसमें 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5, 1.6 ऐसे 1.125 तक आप जा सकते हो। आप उसके आगे भी जा सकते हो, बट हम ऐसे कंसिडर करके चलते हैं कि आप सिर्फ computer में नहीं, आप Practical रियल लाइफ में भी कभी तो कॉन्फ़िगर करेंगे, तो उस हिसाब से 125 तक जाना एक सेफ ऑप्शन कंसिडर किया जाता है। तो देखो इसके बाद आएगा 192.168.1.1 और उसके बाद आएगा 192.168.1.2, उसके बाद ऐसे कंटिन्यू होते जाएगा 191.3, 1.4, 1.5, 1.6, 125 तक। तो देखो 1.0 ये नेटवर्क का नाम हो गया, ठीक है, आपको इसे कहीं पर भी यूज़ नहीं करना है। फिर आएगा उसके बाद 1.1। 1.1 जो होता है <clears throat> वो Router के लिए इस्तेमाल होता है। तो देखो सब ये पूरा एक नेटवर्क है, ठीक है, ये पूरा एक नेटवर्क है, तो ये नेटवर्क का 1.0 एक नेटवर्क का नाम है और 1.1 उस नेटवर्क का सबसे पहला चीज़ आता है वो आता है Router. और फिर आता है 1.2, ये जाएगा पीसी के लिए। अगर यहाँ पे 3 पीसी होते हैं तो 1.3, 1.4, 1.5 ऐसे वो तीन पीसीस का लगातार। तो देखो सिंपल शॉर्ट में बताता हूँ, पीसी का जो नेमिंग है वो स्टार्ट होगा 1.2 से 2, आपने जो भी नेटवर्क लिया है 2.0, 3.0।
और Router का नंबरिंग स्टार्ट होगा 1.1। देखो 1.0 और 1.1 ये आपको कहीं पर भी यूज़ नहीं करना है अगर आप एक नेटवर्क को कॉन्फ़िगर कर रहे हो तो, पूरे नेटवर्क को। तो अभी हमने पीसी को नाम, पीसी का ये नाम दे दिया 192.168.1.2। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे पीसी पे। अब हम पीसी को कॉन्फ़िगर कर रहे हैं, ठीक है। अभी हम जाएंगे डेस्कटॉप पे और आईपी कॉन्फ़िगरेशन में। आप यहाँ से भी कॉन्फ़िगर कर सकते हो कॉन्फ़िगरेशन में जाके, बट यहाँ से आपको थोड़ा इंटरफेस और गेटवे थोड़ा हार्ड मिलेगा। उससे अच्छा आप डेस्कटॉप में जाके आईपी कॉन्फ़िगरेशन पर जाएंगे तो एक आपको सिंपल इंटरफेस मिलेगा। तो देखो IP address में आपको ये नंबर देना है जो हमने डिसाइड किया था। ये पूरे नेटवर्क का नंबर क्या है 1.0, ठीक है, 192.168.1.0। ये फिर आता है 1.1, 1.1 तो Router के पास है। फिर आता है 1.2, 1.2 हमने पीसी को दे दिया, तो फिर 1.2 192.168.1.2, ये हो गया पीसी का। सबनेट मास्क पे आप क्लिक करोगे वो ऑटोमेटिक जनरेट हो जाएगा। डिफॉल्ट गेटवे वो सब हम बाद में देखेंगे क्या होता है, ठीक है। अभी आपके मन में डाउट आता होगा कि अगर हमने इसको कॉन्फ़िगर नहीं किया, वैसे ही कनेक्ट करके छोड़ दिया तो क्या होएगा। तो अभी मैं दिखाता हूँ कि मतलब कुछ होगा कि नहीं होगा। तो देखो सबसे पहले आपका इंटरफेस है, यहाँ पर क्लिक करो, इसको थोड़ा हम बड़ा कर लेते हैं। ओके, काम करते हैं, इसको फुल स्क्रीन कर लेते हैं, मतलब कैसे आपको ज़्यादा स्क्रीन पे ज़्यादा कुछ दिखेगा नहीं, ठीक है। तो ये पैकेट होता है, मतलब ये टेस्टिंग के लिए काम आता है कि आपका सिस्टम काम कर रहा है कि नहीं। देखो हमने Router को कॉन्फ़िगर नहीं किया, अगर मैं Router और स्विच के बीच में मैसेज ट्रांसफ़र करूँ तो देखो switch has no functional port, so हम स्विच के बीच में नहीं कर सकते, पीसी के बीच में करके देखते हैं। देखो इन प्रोग्रेस और फेल्ड लिख के आएगा, तो वो फेल्ड इसीलिए लिख के आ रहा है क्योंकि हमने Router को अभी तक कॉन्फ़िगर नहीं किया, हमने सिर्फ पीसी को किया है। वाइस वर्सा पीसी से Router के बीच में भी नहीं जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए हमें Router को भी कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। तो उसके लिए तो देखो उसके लिए ना हमें पोर्ट लेबल्स ऑन करने पड़ेंगे। अगर आपने फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है cisco packet tracer का लेआउट का, तो उसे देख लीजिए, मतलब आपको समझ में आ जाएगा। अबाउट में नहीं जाना है, preferences, always show port label. तो देखो Router में जाएंगे, ये फुल स्क्रीन में यही दिक्कत है। Router में जाएंगे तो देखो कॉन्फ़िगर पे ऊपर क्लिक करना है। तो देखो यहाँ पर इतने सारे, देखो fast ethernet 0/0, 1/0, 2/0, 3/0, 4/0, 5/0, इतने सारे नाम है। तो अभी आपको इसमें से किसको कॉन्फ़िगर करना है, हमें उसी को कॉन्फ़िगर करना है जो कनेक्टेड हो। और जो कनेक्टेड है वो आपको कैसे पता चलेगा, वो देखो यहाँ पर दिखेगा FA 0/0, that is nothing but fast ethernet 0/0 which is connected. तो 0/0 कनेक्टेड है नीचे के नेटवर्क से, तो हमें फास्ट ईथरनेट 0/0 पे क्लिक करूँगा। अब यहाँ पे फास्ट ईथरनेट 0/0 के पोर्ट में मैं डालूंगा हमने जो नेटवर्क का एक IP address लिया, वो हमने क्या नेटवर्क का IP address क्या था 1.0, ये पूरे नेटवर्क का आइडेंटिफिकेशन है, ठीक है। और फिर 192.168.1.1 ही हमने Router का IP लिया है, तो हमें यहाँ पे Router का IP ही डालना है। तो हम यहाँ पे डालेंगे 192.168.1.1, जो कि हमने Router के लिए रखा था। ये देखो, और ये जो लेबल्स है ना वो मैंने खुद के इसके लिए किए थे ताकि सिंपल हो जाए सब लेआउट वगैरह। तो आप चाहो तो कर सकते हो, नहीं चाहो तो नहीं कर सकते हो। चाहो तो ये ब्रेन में भी फटाफट फास्ट हो जाता है। अभी मैं सबनेट मास्क पे क्लिक करूँगा तो आउट हो जाएगा। और रिमेंबर वन थिंग कि आप पोर्ट स्टेटस ऑन करना ना भूलें। अगर मैंने बहुत बार देखा है मेरे दोस्त लोग करते हैं, वो पोर्ट स्टेटस ऑन करना भूल जाते हैं और फिर उनका यहाँ पे लाइन कन्वर्ट नहीं होता है। एंड सेटिंग्स सेव, NVRAM में हम क्यों सेव करते हैं वो हम अगले वीडियोस में देखते जाएंगे। अगर आप प्रोफेशनल नेटवर्किंग में आना चाहते हो या फिर आप Practical भी कभी कभी आप सेव करने की आदत रख सकते हो, वो अच्छा होता है। सेव करने की आदत कभी बुरी नहीं होती वैसे। तो जैसे मैंने पहले बोला था स्विच कॉन्फ़िगर करने को 15 सेकंड्स लगते हैं, तो देखो अभी भी ये ऑरेंज ही है, तो जब तक ये ग्रीन नहीं हो जाता तब तक स्विच कॉन्फ़िगर नहीं होगा। देखो ये ग्रीन हो गया। तो कभी कभी हमें वेट करना पड़ता है, इसमें इसके हम पेशेंस बहुत लगता है कि आप ऐसा करो। तो अभी मैं पैकेट लेके देखूंगा Router से पीसी तक, ये फेल होगा या फिर सक्सेसफुल। देखो फेल होगा। तो मैं बताता हूँ ये फेल क्यों हुआ। ये फेल इसीलिए हुआ क्योंकि कई बार नेटवर्क को कॉन्फ़िगर होने के लिए टाइम लगता है। अभी मैं कुछ नहीं करूँगा, सिर्फ और एक बार ट्राई करूँगा, will do some time pass, और यहाँ से यहाँ तक, फिर देखो अगली बार सक्सेसफुल आएगा। तो आप 2-3 बार ट्राई कीजिए, फिर भी वो फेल आ रहा है, फिर भी फेल आ रहा है तो आपके इसमें एरर है, बट आप 2-3 बार करते जाओ फिर सक्सेसफुल आएगा, तो समझ जाना कि कॉन्फ़िगर होने को नेटवर्क के टाइम लगा था। ये था हमारा सबसे पहला एक बेसिक सा नेटवर्क जो हमने सीखा कि नंबरिंग कैसे देना है, नाम कैसे देना है, Router, बेसिक Router और पीसी को कैसे कनेक्ट करना है। तो आगे आगे वीडियोस थोड़े कॉम्प्लेक्स होते जाएंगे, और अगर कोई ऐसे Practical के लिए देख रहा है जो कि मेन फोकस है, तो आप फटाफट की आगे की सीरीज़ देख सकते हो। आप जब तक देखो तब तक सब अपलोड हो जाएंगे। आज इस वीडियो के लिए इतना ही। अगली वीडियो में हम देखेंगे थोड़ा कॉम्प्लेक्स, मतलब 3-4 पीसी कनेक्ट करके 2-3 Router, वो सब हम आगे आगे देखते जाएंगे, ठीक है। इस वीडियो के लिए इतना ही, thank you.